हेलो दोस्तों, मैं नितिन एक बार फिर स्वागत है आपका अपने परिवार easy to success में। दोस्तों, जैसे कि आपको बहुत से लोगों को जानकारी होगी कि व्यापम ने मध्यप्रदेश जेलप्रहरी की वैकेंसी दे दी है। तो जेल मुख्यालय की जो वैकेंसी है अपनी जेलप्रहरी की, जो जेल मुख्यालय के अंतर्गत आती है, जेलप्रहरी वैकेंसी 2020 का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है, जिसमें अपने को पूरी जानकारी दे दी गई है। तो इसमें पूरी जानकारी मिली है कि आवेदन कब से करना है, आवेदन की अंतिम तारीख क्या है, संशोधन कब से होंगे, जनरल वालों को, ओबीसी वालों को कितना पेमेंट करना पड़ेगा इसके आवेदन के लिए, इसमें शारीरिक मापदंड क्या होंगे, पेपर क्या होंगे और फिजिकल क्या होगा और समय क्या रहेगा। तो इसमें सभी जानकारी क्लियर की है, सिर्फ एक जानकारी को छोड़कर। वो जानकारी कौन सी है कि इसमें दिया है, ऊपर ही लिखा है कि भाई आपको 3 घंटे का समय दिया जाएगा 100 प्रश्न को सॉल्व करने के लिए। 100 प्रश्न रहेंगे और 100 प्रश्न को सॉल्व करने के लिए 3 घंटे का समय दिया जाएगा। मगर ये बात किसी भी व्यक्ति के गले नहीं उतर रही है कि भाई 3 घंटे का समय तो बहुत होता है 100 प्रश्न के लिए, और ऑब्जेक्टिव है, ऑनलाइन है, तो बहुत ज़्यादा समय होता है, तो ऐसा क्यों? तो चलिए थोड़ा सा इसी पर डिस्कशन भी करेंगे अपन कि क्या हो सकता है। ये अभी क्लियर नहीं हुआ है वैसे, मगर ये क्या हो सकता है उन्हें अंदर पीडीएफ में बताया है, अपन उस पर डिस्कशन करते हैं थोड़ा सा। चलिए पहले कुछ जो सामान्य जानकारी होती है वो देख लेते हैं अपन। तो अपने को जैसे लिखा है कि भाई जेल मुख्यालय ने वैकेंसी दे दी है, जेलप्रहरी 2020 का नोटिफिकेशन आउट कर दिया है और आवेदन पत्र भरने की जो तारीख है वो दी है 27 जुलाई 2020। 27 जुलाई 2020 से आवेदन पत्र मतलब आज से ही ये फॉर्म भराना शुरू हो जाएंगे। शाम को 5:30 या 5 बजे से ये शायद प्रारंभ हो सकते हैं। आवेदन पत्र की अंतिम तारीख जो दी है वो 10 अगस्त 2020 दी है। 10 अगस्त तक आप भर सकते हो, रात को 12 बजे तक फॉर्म भर सकते हो। अगर अपन बात करें कि इसकी संशोधन की तारीख क्या रही है, तो संशोधन की तारीख जो है वो 27 तारीख से लेकर के 15 अगस्त तक का है। 15 अगस्त तक आप संशोधन कर सकते हो। अगर आपका फॉर्म फिल करने में कोई गलती हो जाती है, पिताजी का नाम, माता का नाम, डेट ऑफ बर्थ वगैरह कोई गलती हो जाती है, तो उसको सुधारने के लिए आपको समय दिया जाता है, ठीक है ना। परीक्षा की दिनांक की बात करें अपन तो ये दी है उनने 3 नवंबर से 10 नवंबर 2000 के बीच में एग्ज़ाम लेगा ये।
अभी जैसे कि कोरोना काल है तो कोरोना बीमारी को देखते हुए परीक्षा ली जाएगी, सारी सावधानी बरती जाएंगी और सोशल डिस्टेंस बनाते हुए साथ हो सकता परीक्षा लंबे दिन चले। अभी तो जो तारीख दी है वो तीन दिसंबर तीन नवंबर से दस नवंबर तक की तारीख दी है। चलिए तो परीक्षा शुल्क की बात करें अगर अपन इसकी, तो परीक्षा शुल्क इन्होंने जो रखा है वो अनारक्षित अभ्यर्थी मतलब जनरल वाले जो you are होते हैं अनरिजर्व्ड, तो जनरल वालों के लिए जो शुल्क है वो पाँच सौ रुपये रहेगा और अन्य के लिए अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग और निःशक्त जन जो विकलांग व्यक्ति होते हैं, इन सभी के लिए दो सौ पचास रुपये शुल्क रहेगा। पोर्टल चार्ज जो सत्तर रुपये अलग से रहता है वो इसमें अलग से जुड़ेगा। ठीक है, तो ये तो हो गई ये परीक्षा शुल्क की बात, इसमें परीक्षा शुल्क क्या है। चलिए दोस्तों, अब आते हैं अपन परीक्षा की तारीख और परीक्षा का समय। तो इसमें देखो मैंने अभी बताया तीन घंटे का जो समय है वो इन्होंने दिया है कि भाई तीन नवंबर से दस नवंबर तक एग्ज़ाम लेंगे, दो पाली में, यानी कि प्रथम पाली और द्वितीय पाली में दो बार एग्ज़ाम होंगे, एक दिन में दो बार एग्ज़ाम होंगे। अगर अपन प्रथम पाली की बात करें तो इसमें रिपोर्टिंग टाइम सुबह सात बजे से आठ बजे तक का दिया, एक घंटा रिपोर्टिंग टाइम रहता है। और महत्वपूर्ण निर्देश, मतलब जो कंप्यूटर पर निर्देश देते हैं कि आपको पेपर कैसे सॉल्व करना है और रेड टिक क्यों लगाते हैं अपन, येलो टिक क्यों लगाते हैं, ग्रीन टिक क्यों लगाते हैं, ये क्यों टिक का मार्क्स आते हैं, क्वेश्चन छूटेगा तो उसका कौन सा टिक होगा, क्वेश्चन अटेंड करेंगे तो कौन सा टिक आएगा, क्वेश्चन नहीं अटेंड करेंगे तो कौन सा टिक आएगा, ये सारे निर्देश पढ़ने के लिए आपको दस मिनट अलग से दिए जाएंगे। और उत्तर अंकित करने के लिए ये जो समय दिया है उन्होंने कि नौ बजे से बारह बजे तक तीन घंटे का समय आपको दिया जाएगा। ये जो समय वो गले नहीं उतर रहा है कि भाई सौ प्रश्न को सॉल्व करने के लिए तीन घंटे का समय क्यों, तो इस पे अभी अपन चर्चा करते हैं विस्तार से। ठीक है, चलिए दोस्तों, तो फिर ऐसे ही उन्होंने द्वितीय पाली दिया, द्वितीय पाली बारह बजे से एक बजे तक रिपोर्टिंग टाइम रहेगा, एक पचास से दो बजे तक अपने को निर्देश पढ़ना और दो बजे से पाँच बजे तक द्वितीय पाली रहेगा। तो ये तो थे पेपर। और अगर अपन आगे बात करें तो ये पता ही है कि अभ्यर्थियों को क्या-क्या सुविधा रखना पड़ेगा, क्या-क्या ले जाना है, क्या नहीं ले जाना है, ये सब कुछ दिया है इसमें, अपन देख सकते हैं इसमें, ठीक है ना। चलिए दोस्तों, तो अपन बात करते हैं मध्य प्रदेश में जो जेलप्रहरी है उसमें जो नियमावली दी है उसकी। तो इसमें दिया है उन्होंने कि भाई जो जेल मुख्यालय भोपाल के अंदर जेलप्रहरी भर्ती परीक्षा दी है वो प्रश्न क्रमांक चार से सोलह तक आपको मिलने को मिल जाएगी। और इसके संबंधित जो नियमावली होती है वो पेज नंबर सत्रह से बत्तीस तक। परीक्षा का पाठ्यक्रम भयंकर ज़्यादा महत्वपूर्ण है अपने लिए, क्योंकि ये अपनों को पता है तो अपन परीक्षा क्रैक कर सकते हैं और नहीं तो कोई दिक्कत ही नहीं है फिर तो। तो ये है तैंतीस नंबर, अपन इस पर चर्चा करेंगे अभी।
चलिए, बाकी की ये जो बातें हैं वो अपने लिए अभी उतनी ज़्यादा खास नहीं है कि आपत्ति हेतु पेपर के बाद की बात होती है सब, आपत्ति हेतु ये फॉर्म भरने के लिए है कि अभ्यर्थी को फोटो, हस्ताक्षर और जो स्वयं के डॉक्यूमेंट्स रहते हैं सारे वो लगेंगे। और अगर आप यात्रा भत्ता लेना चाहते हो तो बैंक का विवरण भी लगेगा उसमें। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट टॉपिक पे आएंगे अपन। चलिए अपन बात करते हैं कि सबसे पहले जेलप्रहरी का पदनाम। तो इसमें दिया है वैकेंसी में कि कितने पद हैं और कौन से पद पर वैकेंसी जा रही है। तो ये जो दिया है उन्होंने, अपने को पता है कि जेलप्रहरी जो जेल वार्डन होता है उसके पद पर वैकेंसी ली जाएगी, जिसका ग्रेड पे जो होता है वो 1900 होता है, ठीक है ना। तो इसमें जो होता है 1900 ग्रेड पे में आपकी जो तनख्वाह बनती है वो 5200 से लेकर 20200 तक की तनख्वाह बनती है, ठीक है ना। और सातवां वेतनमान लगने के बाद ये बढ़ जाती है। अगर इसमें पोस्ट की बात करें अपन, तो पोस्ट जो दी है वो जनरल वालों के लिए, यूआर वालों के लिए, अनरिजर्व वालों के लिए 105 पोस्ट दी है। ईडब्ल्यूएस, ईडब्ल्यूएस का मतलब क्या होता है पता है ना? ईडब्ल्यूएस का मतलब होता है कि भाई जो जनरल में तो आते हैं मगर गरीब हैं, तो उन्हीं के लिए एक अलग विभाग बनाया था अभी सरकार ने कुछ समय पहले, उनके लिए 11 पोस्ट दी है। और जो अजा, अजा का मतलब होता है अनुसूचित जाति, अनुसूचित जाति जो होती है तो उसके लिए टोटल 45 पोस्ट दी हैं। अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जनजाति अजजा जिसको बोलते हैं, उसके लिए 56 पोस्ट दी है। अब अन्य पिछड़ा वर्ग, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए टोटल 76 पोस्ट दी हैं। इस प्रकार से टोटल पोस्ट की अगर अपन बात करें तो दो सौ बयासी पोस्ट मिलती हैं। हालांकि ये जो है वो ऊंट के मुंह में जीरे वाली बात है कि भाई आज मध्य प्रदेश का बेरोजगार व्यक्ति जो है लगभग संख्या 2-3 लाख 4 लाख से ज़्यादा संख्या है बेरोजगारों की आज देखते हैं, तो इसी में दो सौ बयासी पोस्ट में लगभग 2 से 3 लाख फॉर्म फिल होंगे। कम से कम इतना बोल रहा हूं मैं कि 2 से 3 लाख फॉर्म फिल होंगे। तो अब इतने विद्यार्थियों के बीच में दो सौ बयासी पोस्ट कहाँ पता लगती है, तो बात वही होती है ऊँट के मुंह में जीरा। चलिए, इसमें कुछ जो पद दिए हैं वो संविदा शिक्षक जो होते हैं, संविदा कर्मचारी जो होते हैं या फिर जो एक्समैन होते हैं उनके लिए भी दिए गए हैं। तो 56 पद जो है वो उनके लिए दिए गए हैं। अलग-अलग बांटा है, जनरल वालों के लिए इक्कीस पद, ईडब्ल्यूएस वालों के लिए कोई पद नहीं है इसमें, अनुसूचित जन जाति वालों के लिए 9 पद हैं, जनजाति वालों के लिए 11 पद हैं और ओबीसी वालों के लिए 15 पद दिए गए हैं, जो इसमें संविदा कर्मचारी हैं उनके लिए।
ठीक है, अगर इसकी अपन न्यूनतम अर्हता मतलब कितनी शैक्षणिक अर्हता होना चाहिए, योग्यता क्या होना चाहिए, उसकी बात करें अगर अपन, तो इसमें जो दिया है वो टेन प्लस टू अभी जो नई शिक्षा प्रणाली है उसके अनुसार और पुराने शिक्षा प्रणाली के अनुसार हायर सेकेंडरी परीक्षा कम से कम उत्तीर्ण होना चाहिए। ठीक है ना, मतलब दसवीं और बारहवीं वाले इसमें हम फिल कर सकते हैं। अगर इसके शारीरिक मापदंड की बात करें अपन, तो शारीरिक मापदंड में पुरुष अभ्यर्थी के लिए ऊंचाई और सीना मान्य रखता है। ऊंचाई उसमें एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होना अनिवार्य है और सीना बिना फुलाए तिरासी सेंटीमीटर होना अनिवार्य है। हालांकि इसमें जो एससी और एसटी वाले होते हैं उनको ऊंचाई में छूट मिलती है और सीने में भी छूट मिलती है। महिलाएं अभ्यर्थी हैं अगर कोई, तो उनके लिए ऊंचाई जो होती है वो 158 सेंटीमीटर होना चाहिए, एक सौ अंठावन सेंटीमीटर होना चाहिए। और इसी के साथ साथ अगर दूसरी बात करें तो वो दोनों आंखों की दृष्टि से योग होना चाहिए, दोनों आंखों से उसको योग दिखता दिखना चाहिए पूरा। किसी भी रूप से वो हाथ पैर से अपंग नहीं होना चाहिए और उसके जो पैर हैं वो फ्लैट फुट नहीं होना चाहिए, मतलब जो अपनी जिसको अपन बोलते हैं पंजे, पैर के जो पंजे होते हैं तो वो प्लेन नहीं होना चाहिए, उसमें गैप होना ज़रूरी है। और घुटनों में भी गैप होना चाहिए, मतलब दोनों घुटने आपस में न चिपकते हों। ठीक है ना, ये इसके शारीरिक मापदंड होता है। हालांकि फिजिकल पे अपन जब फिजिकल की तैयारी करवाते हैं तब उसमें पूरी जानकारी देंगे एक वीडियो में अलग से। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं अपन आ, इसके आरक्षण में तो कोई मतलब नहीं है अपने को, आरक्षण में उलझना नहीं है। चलिए, आयु, आयु एक अहम मुद्दा रहा है शुरू से, क्योंकि बहुत से युवा जो है हमारे वो बेरोजगार हो गए हैं आयु के चक्कर में, क्योंकि आयु निकल जाती है और वैकेंसी नहीं आती है। अभी बहुत से युवा जो है बेरोजगार जो है वो रास्ता देख रहे हैं एमपी पुलिस की, मगर एमपी पुलिस नहीं आ रही है और ओवरेज होते जा रहे हैं। चलिए दोस्तों, तो इसमें बात करते हैं पुलिस की आयु के लिए, मतलब पुरुष के आयु आयु के लिए, तो जो कम से कम आयु होती है वो 18 वर्ष होना चाहिए और अधिक से अधिक जो होती है वो 33 वर्ष। किसके लिए? ओबीसी जनरल लोगों के लिए, जो जनरल व्यक्ति होते हैं, जो अनरिजर्व्ड होते हैं, तो उनके लिए कम से कम आयु 18 वर्ष और अधिकतम आयु 33 वर्ष है इसमें। और अगर अपन एससी, एसटी और ओबीसी की अगर बात करें तो इनके लिए जो आयु होती है कम से कम सेम होती है 18 वर्ष और अधिक से अधिक आयु जो होती है वो 38 साल होती है। क्यों? क्योंकि इन्हें 5 साल की छूट मिलती है। 5 साल की छूट मिलने के साथ इनकी आयु जो हो जाती है 38 साल। 38 साल तक का युवा जो है कोई तो वो फॉर्म फिल कर सकता है। ये थी इसकी आयु की बात। मगर ये जो आयु दी है इसमें इन्होंने लिखा है कि भाई जो आयु है वो कब तक होना चाहिए, इसमें लिखा नहीं है शायद, मगर लिखते हैं वो। चलिए, तो ये जो आयु लिखा है 1 जनवरी 2020 लिखा, जो आयु की भर्ती की जो गणना होगी वो कब से होगी, वो 1 जनवरी 2020 से होगी। कि कोई व्यक्ति अगर 1 जनवरी 2020 तक 18 साल का होता है तो ही माना जाएगा, और 1 जनवरी 2020 तक अगर वो 33 साल का तो ही माना जाएगा। यदि कोई व्यक्ति 2 जनवरी 2020 को भी 18 साल का हो रहा है तो वो फॉर्म नहीं भर सकता, ठीक है ना, ये ध्यान रखना। 1 जनवरी 2020 से इसकी गणना मानी जाएगी। चलिए दोस्तों आगे आते हैं अपन। अब इसमें दिया है आगे दस्तावेज अभी नहीं, कोई काम का नहीं है। अभी अपन देखेंगे इसका फिजिकल, कि जो शारीरिक मापदंड होता है तो उसमें पुरुषों के लिए महिलाओं के लिए फिजिकल क्या दिया है। चलिए दोस्तों, अगर अपन फिजिकल की बात करें तो पहले लड़कों की बात करते हैं कि इसमें 800 मीटर दौड़ दी है और 800 मीटर दौड़ के लिए जो समय दिया है वो दिया है 2 मिनट 50 सेकंड। 2 मिनट 50 सेकंड में 800 मीटर की दौड़ कंप्लीट करना है लड़कों को। और लड़कियों के लिए जो दिया है वो दिया है 4 मिनट। 4 मिनट में लड़कियों को 800 मीटर की दौड़ पूरी करना है। और जो भूतपूर्व सैनिक है उनके लिए 3 मिनट 15 का समय दिया जाता है। अगर बात करें गोला फेंक, दूसरा इवेंट जो होता है गोला फेंक शॉटपुट, तो इसमें 20 फीट गोला फेंकना है लड़कों को, और जिसमें वजन रहेगा गोले का दो सात किलो दो सौ साठ ग्राम। कितना वजन रहेगा? 60 किलो 260 ग्राम वजन रहेगा। और अगर महिला की बात करें, लड़कियों की बात करें, तो लड़कियों के लिए जो गोला फेंक होता है वो होता है 16 फीट। 16 फीट गोला फेंक रहता है और जिसका वजन होता है गोले का वो होता है 4 किलो। तो ये था लड़कियों के लिए। और भूतपूर्व सैनिकों के लिए जो होता है वो होता है 15 फीट गोला फेंक। वही पुरुष का जो वजन होता है गोले का वो सेम होता है। हालांकि इसमें 800 मीटर दौड़ के लिए सिर्फ एक बार चांस दिया जाता है, एक चांस दिया जाएगा, और गोला फेंक के लिए 3 बार चांस दिया जाता है। एक बार में क्वालिफाई नहीं होता दूसरी बार, और दूसरी बार में क्वालिफाई नहीं होता हो तो तीसरी बार आप गोला फिर से फेंक सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो ये थी अपने शारीरिक मापदंड। अब अपन बात करते हैं वेतन भत्ते की, सॉरी जो किराया लगेगा अपना वो। तो मैंने बताया आपको, अगर आप किराया लेना चाहते हैं तो आप अपना बैंक पासबुक जाएंगे साथ में, या फिर जो फॉर्म है उसी समय अगर आप जमा करते हैं तो आपको यात्रा किराया मिलेगा। ठीक है दोस्तों, चलिए अब अपन आते हैं पेपर। चलिए ये जो टॉपिक रहा है अपना 3 घंटे वाला, इसको अपन बाद में देखेंगे। ठीक है, अभी अपन बात करेंगे पेपर की।
चलिए दोस्तों देखिए, यहाँ पर स्पष्ट दिख रहा है अपने को कि पाठ्यक्रम क्या रहेगा। तो पाठ्यक्रम में लिखा हुआ है कि भाई आपके कुल अंक जो रहेंगे वो कितने रहेंगे, 100। कुल अंक आपको 100 दिए हैं। प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित है, यानी ये भी फिक्स है कि जो टोटल प्रश्नों की संख्या होगी वो कितनी होगी, 100। 100 प्रश्नों के लिए 100 अंक दिए गए हैं। इसमें माइनस मार्किंग नहीं रहती है, कहीं से कहीं तक इसमें माइनस मार्किंग नहीं होगी। इसमें जो पांच भागों में बांटा गया है कि पहला भाग जो है वो सामान्य हिंदी का होगा। सामान्य हिंदी जो आएगी वो 20 नंबर की आएगी। 20 नंबर की सामान्य हिंदी में जो भी अपनी ग्रामर आती है, संधि समास वगैरह आते हैं, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, पर्यायवाची, विलोम शब्द जो आते हैं, ये सारी चीज़ें उसमें रहेंगी। पार्ट एक सामान्य हिंदी, ठीक है। दूसरा अगर पार्ट माने अपन जो सबसे ज़्यादा नंबर देता है सामान्य हिंदी, ठीक है ना, इसलिए उसको पार्ट एक रखा मैंने। सामान्य ज्ञान दूसरा, जो कि अपने को नंबर पकाने वाले होते हैं, ठीक है ना। दूसरे पर रखते हैं अपन सामान्य ज्ञान। तो सामान्य ज्ञान में जो होता है इसमें थोड़ा सा नंबर पकाना हालांकि मुश्किल होता है, क्योंकि सामान्य ज्ञान का मतलब ये होता है कि सारे सब्जेक्ट उसमें मिक्स कर देंगे, चाहे फिर अपन इतिहास की बात करें, भूगोल की बात करें, या फिर अर्थशास्त्र की बात करें, या फिर अपन मध्य प्रदेश की बात करें, या कोई से भी सब्जेक्ट, ठीक है ना। सामान्य ज्ञान का मतलब यही होता है कि सारे सब्जेक्ट का मिक्स दिया जाएगा आपको, ठीक है ना। इसमें नंबर पकाना जो होता है थोड़ी सी मुश्किल बात होती है सामान्य ज्ञान में, तो फिर भी अपन नंबर तो खींचेंगे, इसमें से कोई दिक्कत नहीं है, अपन पढ़ेंगे उसके हिसाब से। और तीसरा जो होता है सामान्य अंग्रेजी। सामान्य अंग्रेजी जो है वो बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है, आप चाहो तो इसमें पूरे पूरे नंबर ला सकते हो, ठीक है ना, क्योंकि हिंदी इंग्लिश ऐसे सब्जेक्ट होते हैं जिसमें पूरे पूरे नंबर व्यक्ति के पकते हैं, ठीक है ना। तो सामान्य अंग्रेजी में वही ग्रामेटिकल पोर्शन आएंगे सारे के सारे, और वहीं से सारे क्वेश्चन बनेंगे, 20 नंबर के ये भी रहेंगे। चौथा पार्ट अगर अपन बात करें तो गणित। गणित जो है वो 10वीं तक के जो सारी बुक्स होती हैं, 10वीं तक के जो सारे चैप्टर होते हैं बुक्स में मैथ्स के, वो सारे चैप्टर से क्वेश्चंस बनेंगे। कुछ सरल क्वेश्चंस रहेंगे और कुछ जो रहेंगे वो मॉडिफाई क्वेश्चन रहेंगे। यहाँ से भी नंबर अच्छे मिल जाते हैं अगर मैथ्स आपका ठीक ठाक है तो। बहुत से बच्चे मैथ्स से भागते हुए दिखते हैं, ठीक है ना। और मुझे जो लगता है कि इसमें सबसे अगर टफ है नंबर कमाना तो वह सामान्य विज्ञान। कारण ये है क्योंकि सामान्य विज्ञान के चार पोर्शन रहते हैं। कौन कौन से रहते हैं? पहला रहता है अपना, अगर पहले पोर्शन की बात करें तो वो होता है जीव विज्ञान, ठीक है। दूसरे पोर्शन की बात करें अपन तो वो होता है वनस्पति, ठीक है। तीसरे की अगर बात करें तो वो होता है रसायन, और चौथे की बात करें तो वो होता है भौतिकी। ठीक है, ये चार तो हैं ही। कभी-कभी क्या होता है कि वो इसी में एक और पांचवा मिला देता है भाई कंप्यूटर, बोल देता भाई ये तो विज्ञान के अंतर्गत ही आता है, ठीक है ना, व्यापम है, कुछ भी नहीं कर सकते अपन इसका। तो ये पांच पोर्शन को मिला करके उन्होंने एक पोर्शन बना दिया है जिसको नाम दे दिया गया सामान्य विज्ञान। अगर विज्ञान आप बहुत अच्छे से पढ़ते हो, समझ समझ के, याद करने की चीज़ नहीं है ये, याद करने का बहुत कम रहता है इसमें, समझने का बहुत ज़्यादा रहता है। जिसने विज्ञान को बहुत अच्छे से समझ लिया वो बहुत अच्छे नंबर ला सकता है इसमें, ठीक है ना। तो ये था अपना सामान्य पाठ्यक्रम, पांच भागों में बांटा है। कौन कौन से पार्ट है? सामान्य ज्ञान है, सामान्य हिंदी, अंग्रेजी, गणित और विज्ञान। 100 क्वेश्चन रहेंगे, 100 मार्क्स रहेंगे और प्रत्येक पार्ट के 20 प्रश्न इसमें रहेंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये जो था वो था अपना पाठ्यक्रम। अब बात करते हैं अपन वापस 3 घंटे पे आते हैं अपने जो मेन टॉपिक है अपना आज का, वो देखते हैं। चलिए, तो इसमें एक बात समझ में नहीं आ रही है, गले नहीं उतर रही थी अपने कि भाई 100 प्रश्नों के लिए 3 घंटे का समय ऐसा कैसे। चलिए तो अपन इसमें देखते हैं, इन्होंने हालांकि पूरी जानकारी नहीं दी है, एक तालिका दी है अपने को यहाँ पर। तो तालिका में लिखा हुआ है कि तीन घंटे के तीन घंटे की अवधि के प्रश्न पत्र के लिए आपको 60 मिनट का समय दिया जाएगा। दो घंटे तीस मिनट की अवधि के प्रश्न पत्र के लिए 50 मिनट का समय दिया जाएगा। दो घंटे के अवधि के प्रश्न पत्र के लिए आपको 40 मिनट का समय दिया जाएगा और एक घंटे 30 मिनट की अवधि के प्रश्न पत्र के लिए 30 मिनट का समय दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, क्या समझ में आ रहा है यहाँ से? यहाँ से इतना समझ में आ रहा है कि भाई ऐसा तो नहीं कि सामने जो दे रहा है वो तीन घंटे के प्रश्न पत्र कि तीन घंटे को आपको प्रश्न पत्र सॉल्व करना है और यहाँ दे रहा है साठ मिनट। ऐसा तो नहीं कि भाई तीन घंटे के प्रश्न के लिए आपको केवल साठ मिनट का समय दिया जाएगा, यानी कि आपको साठ मिनट में सौ प्रश्न को सॉल्व करना है। आ रही कुछ बात समझ में? ये हो सकता है, मुझे ये बात हजम हो रही है कि भाई ये जो तालिका दी है उन्होंने, ये तालिका से इतनी बात समझ में आ रही है कि भाई वो ये बोलना चाह रहे हैं कि तीन घंटे की अवधि का प्रश्न पत्र दिया है, तीन घंटे हमने को सामने दिए हैं उनने, और मगर उसको सॉल्व करने के लिए जो समय दिया जाएगा वो साठ मिनट दिया जाएगा। तीन घंटे बोल रहे हैं कि तीन घंटे के लिए कितने मिनट? साठ मिनट। अगर ढाई घंटे की अवधि प्रश्न पत्र के लिए कितने मिनट देंगे वो? पचास मिनट। दो घंटे की अवधि के लिए चालीस मिनट और डेढ़ घंटे की अवधि के लिए तीस मिनट का समय दिया जाएगा। ये चीज़ कुछ हजम हो रही है। तो दोस्तों अभी इसमें क्या है, सत्यता क्या है, हालांकि व्यापम इसको क्लियर करेगा क्योंकि यहाँ से काफ़ी सवाल उठने वाले हैं, बहुत ज़्यादा सवाल उठने वाले हैं, बहुत से लोग आरटीआई लगाएंगे और वहाँ से जब ये क्लियर करेगा कि भाई ये क्या चीज़ है। चलिए दोस्तों, जैसे क्लियर होगा मैं आपको फिर बताऊंगा इसके बारे में। और अगर जेलप्रहरी की क्लास चाहिए आपको, चाहे वो हिंदी की हो, इंग्लिश की हो मैथ्स की हो या फिर विज्ञान की हो या कोई भी चैप्टर की हो, तो उसके लिए आप चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, आपको वहाँ पर सारी क्लास मिलेगी। अभी मध्य प्रदेश के मैंने 500 प्रश्न, 500 मुख्य प्रश्न जो होते हैं महत्वपूर्ण प्रश्न वो उपलब्ध करवाए हैं। मैं अभी सारे सब्जेक्ट के महत्वपूर्ण प्रश्न उपलब्ध करवाने वाला हूं, जिससे आपको जेलप्रहरी के एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा सहायता मिलेगी। तो जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। मिलते हैं नई क्लास के साथ। जय हिंद, जय आरक्षक।